दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड में अगले तीन से चार दिनों में अधिकतम तापमान में वृद्धि होने की संभावना। झारखंड में अगले तीन से चार दिनों में अधिकतम तापमान में छह से नौ डिग्री सेल्सियस की वृद्धि की संभावना है। बता दें कि बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर वाला एरिया कमजोर पड़ गया है। इसके कारण से झारखंड के दक्षिणी इलाकों में बारिश की संभावना फिलहाल कम है। हालांकि आसमान में आंशिक बादल छाए रहेंगे व मौसम शुष्क बना रहेगा। पोस्टल बैलेट के माध्यम से मताधिकार का प्रयोग कर सकेंगे मीडिया कर्मी। खबर है कि भारत निर्वाचन आयोग द्वारा लोकसभा चुनाव 2024 में मीडिया कर्मियों को आवश्यक श्रेणी में रखा गया है। चुनाव कवरेज के दौरान अपने कर्तव्य पर उपस्थित सभी वैसे मीडिया कर्मी जिन्हें भारत निर्वाचन आयोग की ओर से चुनाव कवरेज के लिए प्राधिकार पत्र जारी किया गया है, इस बार पोस्टल बैलेट के माध्यम से अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकेंगे। इस बार भी लिया जा सकेगा डिग्री कॉलेजों में इंटर में एडमिशन। मैट्रिक की एग्जाम देने वाले छात्रों के लिए बेहद बड़ी खबर सामने है। जैक यानी झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने सत्र 2024-26 के लिए इंटरमीडिएट के ग्यारहवीं कक्षा में एडमिशन के लिए सीटों की संख्या जारी कर दी है। खबर है कि इसमें अंगीभूत डिग्री महाविद्यालयों में संचालित इंटरमीडिएट की कक्षा को चलाने के लिए भी सीटों की व्यवस्था की गई है। इससे यह तय हो गया है कि झारखंड के डिग्री कॉलेजों में भी इस बार भी इंटर में एडमिशन लिया जाएगा। खबर है कि पिछले साल उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग ने डिग्री कॉलेजों में इंटर की कक्षाएं संचालित नहीं चलाए जाने का निर्देश जारी किया था, लेकिन झारखंड सरकार ने इसमें निर्देश को विलोपित कर छात्रों को बड़ी राहत दे दी है। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा, लोकसभा का चुनाव जीतने के लिए किस हद तक जाएंगे। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा है कि राजनीतिक दलों को तोड़ने, विधायकों को डराने धमकाने और लालच देकर सरकारें गिराने, मीडिया पर कब्जे और कंपनियों से वसूली के बाद अब विपक्ष के मुख्यमंत्रियों की गिरफ्तारी आम बात हो गई है। उन्होंने लिखा है कि जरा सोचिए कि एक मेयर का चुनाव जीतने के लिए सारे नियमों को ताक पर रखने वाले ये लोग लोकसभा का चुनाव जीतने के लिए किस हद तक जाएंगे। आज़ादी के सात दशकों बाद यह देश लोकतंत्र से चलेगा या तानाशाही से, आगामी चुनाव में यह फैसला आपको करना है। चंपई सोरेन ने कहा है कि जरा सोचिए कि एक मेयर का चुनाव जीतने के लिए सारे नियमों को ताक पर रखने वाले ये लोग लोकसभा का चुनाव जीतने के लिए किस हद तक जाएंगे।
जमीन घोटाले मामले में छविरंजन और प्रेम प्रकाश को झारखंड हाई कोर्ट से नहीं मिली राहत। झारखंड में जमीन घोटाले मामले में झारखंड की राजधानी रांची के पूर्व उपायुक्त आईएएस छवि रंजन को झारखंड उच्च न्यायालय से राहत नहीं मिली है। खबर है कि उनकी जमानत याचिका अदालत ने खारिज कर दी है। उनके अलावा प्रेम प्रकाश को भी जमानत देने से इनकार कर दिया गया है। बता दें कि छवि रंजन को बीते वर्ष 4 मई और प्रेम प्रकाश को 11 अगस्त को प्रवर्तन निदेशालय ने गिरफ्तार किया था। बता दें कि छवि रंजन 2011 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। बीते साल 4 मई को प्रवर्तन निदेशालय ने पूछताछ करने के बाद उन्हें गिरफ्तार किया था। बता दें कि उन पर सेना के कब्जे वाली चार दशमलव पाँच पाँच एकड़ जमीन सदर थाना इलाके के चेशायर होम रोड स्थित एक एकड़ की जमीन की अवैध तरीके से फर्जी दस्तावेज पर खरीद बिक्री मामले में संलिप्तता का आरोप है। पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren ने हाईकोर्ट के आदेश को दी चुनौती। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। इस याचिका के माध्यम से उन्होंने झारखंड उच्च न्यायालय के उस आदेश को चुनौती दी है जिसमें उन्हें विधानसभा सत्र में शामिल होने की अनुमति नहीं दी गई थी। पूर्व मुख्यमंत्री ने अपनी याचिका में यह मांग की है कि आने वाले दिनों में आहूत होने वाले विधानसभा सत्र के दौरान उन्हें शामिल होने की अनुमति दी जाए। दरअसल hemant soren मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में न्यायिक हिरासत में जेल में बंद हैं। पिछले महीने हुए विधानसभा के बजट सत्र में शामिल होने के लिए उन्होंने पीएमएलए कोर्ट और उच्च न्यायालय से अनुमति मांगी थी, लेकिन दोनों ही अदालतों ने उन्हें सत्र में शामिल होने की इजाजत देने से इनकार करते हुए उनकी याचिका खारिज कर दी थी। इस तारीख तक आधार से लिंक नहीं कराए पैन तो हो जाएगा रद्द। 31 मार्च तक पैन कार्ड से आधार लिंक नहीं होने पर बैंक से पैसे भी निकाल नहीं पाएंगे। इसके लिए इनकम टैक्स की ओर से 31 मार्च 2023 तक की डेडलाइन जारी की गई थी। उसके बाद कई लोगों ने इनकम टैक्स का नहीं होने पर ध्यान नहीं दिया, जिस पर सभी पैन कार्ड धारियों को एक-एक अक्षर का ख्याल रखकर पैन से आधार जोड़ा जा रहा है। बता दें कि इसके चलते कई इनकम टैक्स धारी परेशान हो रहे हैं। कई वोटर कार्ड से बनाने के बावजूद पैन कार्ड को आधार से लिंक करना अनिवार्य कर दिया गया था। बता दें कि पचास हजार से ज़्यादा के लेन देन के लिए पैन कार्ड ज़रूरी होता है। अगर आपका पैन कार्ड रद्द हो जाता है तो 31 मार्च के बाद पचास हजार रुपये से ज़्यादा का लेन देन प्रभावित हो सकता है। इसके लिए यूजर्स को 31 मार्च 2024 से पहले ही पैन को आधार से लिंक कर लेना अनिवार्य कर दिया गया है।
एक अप्रैल से बदल जाएँगे पेंशन से जुड़े खास नियम। फंड, जी हाँ, पेंशन फंड नियामक और विकास प्राधिकरण पीएफआरडीए ने राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली एनपीएस की सुरक्षा को और अधिक बेहतर बनाने के लिए एक बड़ा कदम उठाया है। खबर है कि पीएफआरडीए ने सेंट्रल रिकॉर्ड कीपिंग एजेंसी यानी सीआरए तक पहुँच के लिए दो कारक प्रमाणीकरण की प्रक्रिया शुरू की है। आम यूजर्स के लिए यह प्रक्रिया एक अप्रैल से शुरू होगी। इस सुरक्षा अद्यतन का उद्देश्य एनपीएस पारिस्थितिकी तंत्र में शामिल ग्राहकों और हितधारकों के हितों की रक्षा करना है। नियामक अधिकारियों के एक नए कदम के बाद उपयोगकर्ताओं को अब एक अप्रैल 2024 से आधार आधारित लॉगिन प्रमाणीकरण की प्रक्रिया से गुजरना होगा। इसे मौजूदा यूजर आईडी और पासवर्ड आधारित लॉगिन प्रक्रिया के साथ एकीकृत किया गया है। पीएफआरडीए ने इस बात पर जोर दिया कि यह नई लॉगिन, जी हाँ, लॉगिन प्रक्रिया एक विकास है और एनपीएस प्रणाली के भीतर किसी भी अनाधिकृत पहुँच और संभावित खतरों से बचाने के लिए है। साथ ही इससे जुड़ी चिंताओं को भी दूर करने का प्रयास करें। इसरो को मिली बड़ी सफलता, दोबारा इस्तेमाल हो सकने वाले पुष्पक विमान का हुआ सफल परीक्षण। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने शुक्रवार को कर्नाटक के चित्रदुर्ग के पास चल्लकेरे में एरोनॉटिकल टेस्ट रेंज एटीआर से पुष्पक नामक अपने पुनः प्रयोज्य लॉन्च वाहन आरएलवी के लैंडिंग मिशन को सफलतापूर्वक अंजाम दिया है। खबर है कि प्रक्षेपण स्थल पर इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ और अन्य वरिष्ठ अधिकारी मौजूद थे। अंतरिक्ष संगठन ने एक्स पर लिखा, इसरो ने एक बार फिर कमाल किया। पुष्पक आरएलवी टीडी पंखों वाला वाहन ऑफ नॉमिनल स्थिति से मुक्त होने के बाद रनवे पर सटीकता के साथ स्वायत्त रूप से उतरा। पुष्पक का प्रक्षेपण अंतरिक्ष पहुँच को अधिक किफायती और टिकाऊ बनाने की दिशा में भारत का साहसिक कदम है। रेलवे बोर्ड ने दिया पेंट्री कार बंद करने का आदेश। रेलवे बोर्ड ने ट्रेन के पेंट्री कार में खाना बनाने पर रोक लगा दी है, जिससे अब ट्रेन में नाश्ता और खाना नहीं बनेगा। रेलवे बोर्ड के अनुसार ट्रेन के पेंट्री कार में केवल जून तक खाना मिलेगा, जिसके बाद पेंट्री कार बंद कर दिया जाएगा। हालाँकि ट्रेन में चाय या पानी गर्म करने की सुविधा मौजूद रहेगी। जरूरत पड़ने पर यात्री ट्रेन में पानी और चाय गर्म कर सकते हैं। यही नहीं, स्टेशन पर मौजूद आईआरसीटीसी के रसोई घर भी बंद कर दिए जाएँगे।
ट्रेन के पेंट्री कार और, और आईआरसीटीसी के किचन बंद होने के बाद यात्रियों को खाना कैसे मिलेगा? दरअसल इसके लिए आईआरसीटीसी ने क्लस्टर बेस्ड पेंट्री कार बनाने का खाका तैयार किया है, जहां नाश्ता और खाना बनेगा और फिर इसे ट्रेन में सफर कर रहे यात्रियों तक पहुंचाया जाएगा। इन क्लस्टर्स के लिए आईआरसीटीसी टेंडर निकाल सकती है। देश की semi high speed train Vande Bharat में पहले से ही यह सुविधा मौजूद है। सभी वंदे भारत ट्रेनों में केवल पानी गर्म किया जा सकता है। वहीं जब ट्रेन चलने के लिए पूरी तरह से तैयार होती है, खाने की चीजें यात्रियों को तभी परोसी जाती हैं। इनकम टैक्स विभाग ने टैक्स सिस्टम में किया बदलाव। हर साल मार्च में वित्तीय वर्ष समाप्त होने के साथ ही बातचीत आमतौर पर आयकर लाभ और उन्हें कैसे प्राप्त किया जाए, इस पर केंद्रित हो जाती है। हालांकि भारत में कर दाखिल करने की सिस्टम के विकास के साथ निवेश के प्रति दृष्टिकोण में महत्वपूर्ण बदलाव होने वाला है। वर्तमान में करदाताओं के पास पुरानी और नई कर दाखिल करने की प्रणाली के बीच ऑप्शन है। पुरानी प्रणाली विभिन्न निवेशों और खर्चों के लिए आयकर अधिनियम की धारा 80 सी के तहत कटौती की अनुमति देती है, जिसमें डेढ़ लाख रुपए तक की छूट मिलती है। इसके अलावा नई प्रणाली कम कर दरें पेश करती हैं, लेकिन ऐसी कटौती की अनुमति नहीं देती हैं। भारत सरकार करदाताओं को नई प्रणाली की ओर ले जा रही है, जिसका लक्ष्य पूर्ण परिवर्तन करना है। यह कदम एक ऐसे भविष्य का संकेत देता है जहां निवेश कर लाभों के बजाय वित्तीय आवश्यकताओं और लक्ष्यों के आधार पर किया जाता है। हाल के कर परिवर्तनों से धारा 80 सी के लाभों को धीरे धीरे।